हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, 8th Pay Commission पर जो है आज की वीडियो में हम बात करेंगे। 8th Pay Commission जो कि अब उसके ऊपर चर्चा तेज़ हो रखी है और आठवां वेतन आयोग जो है उसके ऊपर क्या लेटेस्ट अपडेट है, क्या फॉर्मूला होगा जिसके थ्रू जो है केंद्रीय कर्मचारियों को सैलरी मिलेगी, सैलरी और पेंशन पे कितना असर पड़ेगा, कब से ये लागू हो रहा है। बहुत सारे तमाम दोस्तों अब ये सवाल उठने शुरू हो गए हैं 8th Pay Commission के ऊपर। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों आठवें पे आठवें वेतन आयोग पर जो है बहुत सारी चीज़ें पूछी जा रही हैं कि सातवां वेतन आयोग जो अपनी सिफारिशें में जो है जो उसका स्ट्रक्चर था, उसका फॉर्मूला था, तय करना चाहते थे। अब इन दोनों के मसलों में सरकार की तरफ से कोई पुष्टि नहीं की गई है। जानकारों की माने तो अब वक्त है जब वेतन आयोग से अलग फार्मूले पर विचार होना चाहिए। कॉस्ट ऑफ लिविंग लगातार बढ़ रही है इस टाइम पर, इसीलिए जो आठवां वेतन आयोग होगा दोस्तों बहुत ज़्यादा जो है उसका बहुत बड़ा रोल होगा। सातवें वेतन आयोग के बाद फिर दस साल बाद जो आठवां वेतन है तो उसमें क्या फॉर्मूला होना चाहिए जिससे कि जो है अगले दस साल तक की लाइफ जो है अच्छी रहे। हर साल कर्मचारियों की सैलरी में इजाफा करना ज़्यादा बेहतर है। अलग-अलग बातें की जा रही है कि ये भी है कि हर साल जो है अगर दस साल तक का जो टाइम है, हो सकता है कि अगले दो साल में इतनी ज़्यादा महंगाई बढ़ जाए तो फिर भी दस साल वेट करना पड़ेगा। तो जो नया फॉर्मूला है जिसके लेकर बात की जा रही है वो है A Y K R O I D formula. इस फॉर्मूले से जो है कर्मचारियों की सैलरी को महंगाई, कॉस्ट ऑफ लिविंग और कर्मचारियों की परफॉर्मेंस से जोड़ा जाएगा। तो इतना आसान नहीं होगा। आने वाला आठवां वेतन आयोग, बहुत सारी चीज़ें होंगी उसमें। इन सब चीज़ों के आकलन के बाद ही सैलरी में इजाफा होगा। सिर्फ और सिर्फ महंगाई नहीं होगा, कॉस्ट ऑफ लिविंग और आपकी परफॉर्मेंस कितनी है। लेकिन अभी तक ऐसे किसी फॉर्मूले पर कोई विचार नहीं हुआ। लेकिन कई सारे जो है बातें चल रही हैं क्योंकि आठवां वेतन आयोग बहुत निर्णायक होगा। जैसे कि सातवें वेतन आयोग से काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो है फ़र्क पड़ा था, उसी तरीके से जिस तरीके से अभी महंगाई बढ़ रही है, आने वाले टाइम में आठवां वेतन आयोग जो है बहुत निर्णायक साबित होगा। और क्या उसका फॉर्मूला होगा, किस तरीके से जो है लोगों को मिलेगा, वो अब क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का important update 8th Pay Commission को लेकर। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.